विकास के लिए सरकार ने बहुत सारे अलग-अलग योजनाय निकाले है। गाउं के विकास के लिए पंचायत बनाई है और शहर के विकास के लिए मुंसिपल्टी बनाई है। और इननी माध्यम से विकास के लिए सरकार बहुत सारा पैसा खर्च कर रहा है। और भारत निधर्मी राष्ट होने के कारण इन माध्यम से जो विकास के नाम आया हुआ पैसा वो किसी भी धर्म जाती के लिए इस्तमाल नहीं कर सकते है फिर भी हमारे गवा के खोतिगाँ पंचायत में विकास के नाम आये हुए पैसों से मंदिरे बनाने का सिलसिला जारी है सरकार पंचायत के पास गरिबों का विकास गाओं का विकास करने के लिए पैसा दिता है लेकिन पंचायत इन पैसों का इस्तमाल इस तरह मंदिर बनाने और मंदिरों की सुन्दरता बढ़ाने के लिए कर रही है दुसरी ओर से इसी खोतिगां में अभी तक कहीं लोग बिना घर के कारण इस तरह जोपड़ी में दिन गुजा रही है और इसके साथ साथ रास्ता ना होने के कारण 10-15 किलोमेटर दूर तक चलते गुमते है और कहीं जगँ पैदल के रास्ते से ही गाडियां लेकर चलने की बारी आई है मैं भी खुद इसी गाओं के इलाके का होने के कारण खोतिगां में बांदे हुए मंदिरों का हिसाब लेने के लिए इसके बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए मैंने पैंचायत में RTI Act दर्जिकिया और तभी हमें पता चला कि पूरे गए तीन साल में खोतिगां पैंचायत ने 20 लाख विकास के यहां खर्च किया है लेकिन उन में से 11 लाख सिर्फ मंदिर बनाने में खर्च किये गई है विकास के नाम आया हुआ पैसा इस तरह धर्म और जाती पर इस्तिमाल करने से हमारे नेता लोगों को कुछ फाइदा हो सकता है लेकिन हमारे समुदाय के लिए कोई फाइदा नहीं है मैं देविदास गाउंकर इंडिया अनहड के लिए खोती गाउं कांड करना गोवा से